Hey guys welcome to unique collection channel. कैसे सब? आप बहुत अच्छे होंगे। तो आज देख सकते हैं ये मेरे बालों को hairmask लगाया था, जैसा कि विंटर आ चुका है और आपके बाल भी झड़ने लगे हैं। तो आप ध्यान देना स्टार्ट कर दीजिए अपने बालों पे, क्योंकि इससे बाल बहुत झड़ते हैं। तो मैंने कौन सा hairmask लगाया है, अगर आप इसी तरीके से hairmask लगाते हैं, आपको फिफ्टीन डेज में वन टाइम लगाना है। इससे आपके बाल झड़ने कम हो जाएंगे और जो रफ और डैंड्रफ हो जाता है विंटर में, जो आपके विंटर में बहुत ही प्रॉब्लम होती है हेयर के रिलेटेड, तो वो वो सारी कम होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये देख सकते हैं मैंने hairmask लगाया था तो मेरे बालों का टेक्सचर देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ हो चुके हैं। तो मैंने क्या यूज़ किया है, क्या क्या hairmask में मिक्स किया था, तो मैं वही आपसे शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए आपको पूरी वीडियो एंड तक देखनी पड़ेगी। तो स्टार्ट करते हैं। और अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया, प्लीज चैनल को subscribe कर ले और साथ में एक बेल आइकन को उसे प्रेस कर ले। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालती रहती हूँ। तो स्टार्ट करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले एक कटोरी लेनी है। मैंने एक कटोरी ले ली है और दो एग लिए हैं। दो एग लेने के बाद आपको उसका वाइट वाला पार्ट आपको कटोरी में डालना है, येलो वाला पार्ट नहीं डालना है, क्योंकि उससे स्मेल आती है, तो आप स्मेल बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि मैं भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो बालों में काफ़ी दिन तक स्मेल रहती है कि अंडा लगाया है। तो आपको वाइट वाला पार्ट लेना है और वाइट वाले पार्ट के बाद मैं इसमें एलोवेरा जेल मिक्स करूँगी। आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल है तो मैं यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। आपके पास फ्रेश नहीं है तो आप रेडीमेड यूज़ कर सकते हैं किसी भी ब्रांड का, पर्टिकुलर एक ब्रांड नहीं है, कोई भी ब्रांड आपको अच्छा लगे वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको अच्छी तरह क्वांटिटी में, अच्छी खासी क्वांटिटी में यूज़ कर रही हूँ। तो मैं एलोवेरा जेल मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद मैं कोकोनट ऑयल यूज़ करूँगी, क्योंकि आप कोकोनट ऑयल नहीं यूज़ करना चाहते हैं विंटर में तो आप, क्योंकि वो जम जाता है इसलिए मैं बोल रही हूँ। कोकोनट ऑयल यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसमें ऑयली ऑयल यूज़ कर सकते हैं और कोई भी career use, career oil use कर सकते हैं, जो भी आपको बेनिफिट लगे बालों के लिए। तो मैं यहाँ कैस्टर ऑयल भी मिक्स कर रही हूँ। इसको मैं तुरंत ही लगाऊंगी क्योंकि कैस्ट मैंने कोकोनट ऑयल मिक्स किया है, वो दानेदार हो जाता है इसलिए। तो ये मेरा बन गया है पेस्ट कुछ इस तरीके का। अब इसको मैं बालों में अप्लाई कैसे करती हूँ वो दिखाती हूँ। तो बालों में लिया है मैंने, देख सकते हैं सेंटर पार्टीशन करी है और पार्टीशन कर करके मैं आपको फिंगर की तरफ हेल्प से लगाऊंगी अपने। और ये मैं फिफ्टीन डेज़ में एक बार करती हूँ। तो ये लगा रही हूँ मैं, इसको अच्छी तरह मैं लगाऊंगी और इसको ना फिंगर टिप्स की हेल्प से मैं रूट्स में मसाज भी करती रहूँगी कि आप ये जो डेड स्किन है या डैंड्रफ की प्रॉब्लम है या बाल टूट रहे हैं, ये अच्छी तरह मसाज हो जाएगी। और आपको कॉम नहीं करनी है गाइस, इससे कॉम नहीं होती है, ठीक है। इसको अच्छी तरह अप्लाई करना है, रूट्स में भी अप्लाई करना है और एंड्स में भी अप्लाई करना है, तो दोनों तरफ अप्लाई करना है इसको। और लेंथ में भी अप्लाई करना है, रूट्स में अप, जो ये हम मैं रूट्स में अप्लाई कर रही हूँ उससे डैंड्रफ की कमी नहीं, डैंड्रफ कम हो जाते हैं और जो बाल झड़ रहे होते हैं उसको नरिशमेंट मिलती है। और लेंथ में लगाने से आपके बाल सिल्की एंड शाइन रहते हैं। जो दो मुँह के बाल होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। इसको अच्छी तरह मैं देख सकते हैं उल्टा होके भी लगा रही हूँ, तो उल्टा होके लगाना है आपको। फिर ऐसे जूड़ा बना लेना है। मैंने जूड़ा बना लिया है, देख सकते हैं। इसके बाद आपके पास शावर कैप हो ना, आप वो भी लगा सकते हैं क्योंकि ये बहुत ड्राई हो जाते हैं। तो मैंने शावर कैप नहीं लगाया क्योंकि मैं धूप में बैठ गई थी, कोकोनट ऑयल था तो वो मेल्ट होता रहा। और ये दो घंटे हो गए हैं, इसके बाद वॉश करके दिखाऊंगी। ये मैंने वॉश कर लिए हैं बाल, तो कुछ तरीके इस तरीके के दिखते हैं। तो गाइस आप बताओ कैसे लग रहे हैं मेरे बाल, तो कुछ लग रहा है फ़र्क? तो मैं देख सकते हैं मेरे बालों का टेक्सचर, और नहीं लगाए थे तब मेरे बालों का टेक्सचर देखा था और आप देख सकते हैं कितना फ़र्क है ना एक ही एप्लीकेटर में। और मेरा फ्रंट कट का हेयर कट देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो देख सकते हैं मैंने फ्रंट कट जो किया है ये मैंने अपने आप किया है, तो मैं वो उसका भी लिंक दे दूँगी। तो कैसी लगी वीडियो मुझे बताना ज़रूर।
फ्रेंड्स कैसी लगी वीडियो? I hope आपको अच्छी लगी अच्छी लगी है। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दे, अपने सगे संबंधी के साथ शेयर करें। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।